हाय, मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं saar Success. आज हम बात करेंगे कौटिल्य के द्वारा लिखित एक बेहद महत्वपूर्ण ग्रंथ जिसका नाम है अर्थशास्त्र। अगर आप political science में net की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपीएससी की तैयारी आप कर रहे हैं और आपके पास political science as a optional है तो आपके लिए ये वीडियो बेहद इम्पोर्टेंट है। इससे पहले कि हम अर्थशास्त्र के बारे में डिटेल में चर्चा करें, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि कौटिल्य कौन रहे हैं। कौटिल्य का जन्म 375 बीसी में तक्षशिला में हुआ था, जबकि इनकी मृत्यु दो सौ तिरासी बीसी में पाटलिपुत्र में हुई थी, जो कि उस समय मौर्य साम्राज्य की राजधानी थी। वहीं कौटिल्य एंशिएंट इंडियन टीचर रहे हैं, फिलोसोफर रहे हैं, इकोनॉमिस्ट रहे हैं, ज्यूरिस्ट रहे हैं। कौटिल्य को चाणक्य और विष्णुगुप्त आदि नामों से भी जाना जाता है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इनको कभी-कभार क्लासिकल रियलिज्म के फादर के रूप में भी जाना जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट एक और बात यहाँ पे ये है कि इन्होंने मौर्य साम्राज्य की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान दिया और ये मौर्य साम्राज्य में चंद्रगुप्त मौर्य और बिंदुसार के चीफ एडवाइज़र भी रहे हैं। और जिसके बारे में हमें अभी चर्चा करनी है वही ग्रंथ इन्होंने द अर्थशास्त्र लिखा। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि कौटिल्य ने ही अर्थशास्त्र लिखा और इसकी भाषा संस्कृत है और इसको थर्ड सेंचुरी बीसी में लिखा गया था, जबकि इसका कंटेंट है स्टेट क्राफ्ट अर्थात शासन कला, इकोनॉमिक पॉलिसी अर्थात आर्थिक नीतियाँ, विदेशी नीति और सैन्य रणनीतियाँ। इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारा कंटेंट रहा है, जैसे सरकार क्या होती है, उसका नेचर क्या होता है, लॉज के बारे में इन्होंने इस ग्रंथ में लिखा और इन्होंने इसमें क्रिमिनल और सिविल कोर्ट सिस्टम के बारे में भी बताया, एथिक्स क्या होती है, मार्केट एंड ट्रेड के बारे में भी इन्होंने इसमें जिक्र किया। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इस महाग्रंथ में इन्होंने वॉर एंड पीस के नेचर के बारे में भी जिक्र किया। वहीं अर्थशास्त्र को 1905 में आर सामा शास्त्री के द्वारा डिस्कवर्ड किया गया था और पहली बार 1915 में इसको अंग्रेजी भाषा में अनुदित किया गया था। वहीं अर्थशास्त्र में 15 किताबें हैं और 150 अध्याय हैं। अर्थशास्त्र को और भी कई नामों से जाना जाता है, जैसे the science of politics, the science of political economy. Arthashastra Hindu philosophy के बारे में भी बताता है।
अर्थशास्त्र में जो बुक एक से लेके पाँच तक है, इसमें अर्थशास्त्र में कौटिल्य ने saptang theory दी है, जिसमें स्वामी, अमात्य, कोशा, दंडा, दुर्गा, जनपदा और मित्र आदि शामिल किया जाता है। वहीं इन्होंने बुक सिक्स्थ में इन्होंने अर्थशास्त्र में mandal theory दी है, जिसमें इन्होंने बारह प्रकार के राज्यों का जिक्र किया है। वहीं बुक सात से लेकर दस तक इन्होंने वॉर एंड पीस के बारे में जिक्र किया है। अर्थशास्त्र में इन्होंने चार प्रकार के मेथड्स के बारे में भी जिक्र किया है, जो है साम, दाम, दंड और भेदा। वहीं इन्होंने चार प्रकार के कोर्ट्स की भी बात की है और सत्रह प्रकार के कानूनों की भी इन्होंने बात की है। इन्होंने इस महत्वपूर्ण कृति में राजा के बारे में भी इन्होंने बताया है और राजा के क्या कर्तव्य होते हैं, क्या शक्तियां होती है, इसके बारे में भी इन्होंने बताया है। लेकिन लास्ट में मैं एक और इम्पोर्टेंट बात कहना चाहता हूं कि मैक्स वेबर ने अपनी एक प्रमुख कृति पॉलिटिक्स एज वोकेशन में कौटिल्य के द्वारा लिखित अर्थशास्त्र को मैकियावेली द्वारा लिखित the Prince से भी ज़्यादा हार्मफुल बताते हुए कहा कि truly radical Machiavellianism in the popular sense of that word is classically expressed in Indian literature in the Arthashastra of Kautilya compared to it. Machiavelli's The Prince is harmless. तो इन्होंने इस कोटेशन में ये बताने का प्रयास किया है कि जो अर्थशास्त्र लिखी गई है कौटिल्य के द्वारा वो ज़्यादा खतरनाक है, उग्र है compare with Machiavelli's the Prince. तो ये थी एक छोटी सी वीडियो। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।